दोस्तो BTS member Jimin आज एक amazing dancer, singer होने के साथ-साथ BTS group के main dancer भी है इसके साथ ही दोस्तो लोगों का कहना है कि Jimin एक swan की तरह dance करते हैं और उनकी family उन पे बहुत ही ज़्यादा proud feel करती है क्योंकि वो एक बहुत ही ज़्यादा talented artist है पर दोस्तो क्या आप जानते हो कि Jimin के dad नहीं चाहते थे कि Jimin एक dancer बने बलकि हर एक father की तरह उन्हें Jimin को लेकर कुछ और ही सपने थे और इसी वज़े से Jimin एक time अपने dad से disappointed भी हो गय थे दोस्तो हर एक person का अपना अलग dream होता है पर उस dream को real करना इतना आसान नहीं होता इसके साथ ही दोस्तो most of the Korean parents भी यहीं चाहते हैं कि उनके बच्चे अच्छे से study करें और एक doctor, engineer या lawyer बने और एक stable job करें और अगर कोई बच्चा, एक artist, dancer या फिर sportsman बनना चाहता है तो उनके parents उनके decision को agree नहीं करते क्योंकि दोस्तो कोरिया में इस तरह के career बना पाना बहुत ही ज्यादा मुस्किल होता है और जीमिन के साथ भी कुछ ऐसे ही हुआ था दोस्तो जीमिन अपने school days में एक बहुत ही अच्छे student थे इसके साथ ही वो अपने class के class president भी थे उनके अच्छे score को देखकर उनके dad की उम साथ ही choreography भी सीखना चाते हैं और जब जीमिन के dad ने जीमिन के इन बातों को सुना तो वो बहुत ही ज्यादा शौक्ड हो गये थे और उन्होंने जीमिन को अलाव नहीं करा था पर फिर जीमिन ने उन्हें बहुत ही ज्यादा convince करा और तब जीमिन के class teacher के पास जाते हैं और के class teacher कहते हैं कि जीमिन एक बहुत ही ज्यादा talented student है तो वो उन पर ट्रस्ट करें और जीमिन को आर्ट हाई स्कूल जाने दे क्योंकि उन्होंने जीमिन को स्कूल में डांस करते वे देखा था और यह सुनने के बाद जीमिन के dad उन्हें अलाव कर देते हैं आर्ट हाई स्कू गजमे से एक हैं दोस्तों जीमिन ने अपने करियर को खुटी डिसाइड करा और इसके लिए अपने family को convince भी करा और आज उनके family को उनके dad को उन पर बहुत ही ज्यादा प्राउड है इसके साथ ही दोस्तों जीमिन जिब अपने करियर में आगे बढ़े थो उनके dad ने भी उ स्क्रिप्शन में दी हुई है अपना बहुत सारा ख्याल रखे मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो पर